Hello everyone, welcome to my YouTube channel. ये अपडेट वैसे तो मैंने आपको पिछले कल देनी थी, लेकिन एक दिन ये डिले हो गई। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं staff nurse, female health worker, lab technician की डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। और ये exam Atal medical and research university Nerchowk ने करवाए थे। हिमाचल प्रदेश में एनएचएम के अंडर ये भर्तियाँ हो रही हैं और सीएचओ की भर्ती का रिज़ल्ट आपको पता है कि वो कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे फ्रेश अपडेट जो है इस इन रिज़ल्ट के रिगार्डिंग, मतलब रिज़ल्ट के जो इनकी डॉक्यूमेंटेशन होनी है उसके रिगार्डिंग ये है कि अभी तक एनएचएम ने डिसाइड ही नहीं करा है कि इनकी डॉक्यूमेंटेशन कब करवानी है, किस तरह से करवानी है। और मतलब यही है कि अब आपको मार्च का वेट करना होगा। मार्च में भी ये पता नहीं है कि इनकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कितने जल्दी हो पाएगी, मार्च में शुरू में होगी, एंड में होगी, ये फ़िलहाल के लिए कुछ पता नहीं है। आप कॉल करके एनएचएम में भी ये चीज़ पूछ सकते हो, आपको वो यही बताएंगे। और मुझे एक्सपेक्टेड था कि ये चीज़ होने वाली है, क्योंकि सीएचओ में भी आपने देखा कि रिज़ल्ट में पहले वैसा हुआ, लिस्ट जो सेकंड लिस्ट थी, थर्ड लिस्ट थी, वो कितनी डिले हुई। उसके बाद चलो जिनके पास कोर्स था उनको तो ज्वाइनिंग मिल गई आराम से, लेकिन जिनके पास कोर्स नहीं है वहाँ पे भी चीज़ें अटकी हुई हैं। एक तरफ से एनएचएम कहता है कि हमने जो है वो आपके फॉर्म इग्नू को भेज दिए हुए हैं, आगे जो कोर्स है करवाना है वो मतलब वो देखेंगे कि कितने जल्दी हो सकता है। फिर अगर आप इग्नू कॉल करोगे तो उनका कहना है कि इसमें टाइम लग सकता है और देर हो सकती है। तो इस तरह से चीज़ें अटक अटकी पड़ी हैं। तो उसके बेसिस पे ही मुझे लगा था कि यहाँ पे भी आपको डिले देखने को मिल सकता है और वैसा ही मुझे लग रहा है। उनका यही कहना है कि मार्च में भी अभी कुछ पता नहीं है कि किस तरह से क्या होगा। तो मैं तो ये बोलूँगा कि जिन लोगों के भी एग्ज़ाम ये दिया है और उनका फिक्स है कट ऑफ तो मैं बता चुका हूँ, तो मेरिट में आने के चांसेस हैं। तो वो मतलब चाहे आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करिए, आप न्यूज़ लगवाइए, और जिनका ब्रिज कोर्स भी अटका हुआ है वो भी ये चीज़ें कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा प्रेशर क्रिएट करना होगा। और एडवर्टाइजमेंट निकालने में, एग्ज़ाम करवाने में तो उन्होंने मतलब बिल, बिल्कुल समय नहीं दिया किसी को कि कोई तैयारी कर ले, लेकिन अब रिज़ल्ट निकालने में, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में और फाइनल रिज़ल्ट में इतनी देरी क्यों? तो ये चीज़ें भी इतनी जल्दी होनी चाहिए थी। अब देखते हैं कि बाकी क्या हो पाता है। और ये अपडेट मैंने आपको दे दी। बाकी अगर आप ऑफिशियली भी अपडेट चाहते हो तो आप एनएचएम शिमला कॉल कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको उनका जो कॉन्टैक्ट नंबर है, हेल्पलाइन नंबर, वो मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।